दोस्तों, Patna High Court में जो है पीए की वैकेंसी निकाली गई है। मैंने आपको कुछ दिन पहले जो है जानकारी दिया था कि Patna High Court में जो है पर्सनल असिस्टेंट यानी पीए ग्रुप बी की वैकेंसी निकाली गई है, जिसमें आपको जो 36 पदों पे शानदार वैकेंसी है। वुमेन के लिए इसमें से 11 पद जो है रिजर्वेशन है। और मैंने बताया था कि वैकेंसी आ रही है 28 तारीख से फॉर्म फिलअप स्टार्ट हो रहा है, तो आज है 28 तारीख, आज से फॉर्म फिलअप स्टार्ट हो चुके हैं। इसका आवेदन जो है शुरू कर दिया गया। मैं आपको जो स्टेप बाय स्टेप एक लाइव फॉर्म फिल करके बताऊंगा कि किस प्रकार से आपको जो है Patna High Court PA के लिए फॉर्म को भरना है। फॉर्म भरने से पहले अगर आप नोटिफिकेशन देखना चाहते हैं, Syllabus देखना चाहते हैं, एग्जाम स्कीम देखना चाहते हैं, तो आप जो है इनके वेबसाइट से जो है आप डाउनलोड कर सकते हैं सारी चीजों को। यहाँ पे सबसे पहला जो टेस्ट होगा फ्रेंड्स आपका कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा, यानी जो है आपका रिटन एग्जाम सबसे पहले होगा। Computer general awareness, general English और कंप्यूटर अवेयरनेस के 50 क्वेश्चन होंगे। इसके बाद फ्रेंड्स आपका जो स्किल टेस्ट होता है वो आपका होने वाला है, ठीक है ना। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं तीन स्टेज में आपका जो सिलेक्शन यहाँ पे होने वाला है। लास्ट स्टेज इंटरव्यू भी होगा यहाँ पे, आप देख सकते हैं। तो चलिए जानते हैं इसके फॉर्म फिलअप के बारे में। तो फॉर्म भरने के लिए मैंने आपको जो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दिया है, क्लिक करके आप इस वेबसाइट पर आ जाएंगे या DS Helping Forever से भी जानकारी को प्राप्त कर सकते हैं। आप 18 सितंबर तक फॉर्म को भर सकते हैं। बहुत ही शानदार वैकेंसी है, परमानेंट जॉब है Patna High Court का, ठीक है ना। अब यहाँ रजिस्टर का एक कॉर्नर पे बटन मिलेगा और लॉगिन का भी बटन मिलेगा। सबसे पहले आपको रजिस्टर वाले बटन पे क्लिक करना है। जैसे आप इस पे क्लिक करेंगे इस प्रकार से प्रोसेसिंग होगा और आपको थोड़ी देर वेट करना है जब तक कि ये हंड्रेड परसेंट पहुंचता आप वेट करेंगे। और देखिए मोबाइल से भरेंगे तो ये सब नहीं भर पाएंगे क्योंकि मोबाइल में काम नहीं करता है कभी, ठीक है ना। तो आपको कंप्यूटर से ही भरना पड़ेगा। इंस्ट्रक्शन यहाँ पे खुलेगा, पढ़ेंगे और क्लोज करेंगे, एग्री करेंगे। अब यहाँ पे आपको जो है अपना first name, middle name, last name लिखना है। यहाँ पे पूछ रहा है कि आपने अपना नाम कभी चेंज किया है मैट्रिक के बाद, यस में बताना है। उसके से डेट ऑफ बर्थ यहाँ से आपको चूज कर लेना है। यहाँ जेंडर बताना है, मोबाइल नंबर लिखना है, दोबारा मोबाइल नंबर लिखना है, कोई दूसरा मोबाइल नंबर देना चाहते दीजिए, वरना इसे छोड़ सकते हैं। ईमेल आईडी देना है, दोबारा ईमेल आईडी को देना है। ध्यान रहे स्टार मार्क्स जो भी लगाना है वो सब भरना मैंडेटरी है, बाकी आप नहीं भरेंगे तो आगे आप प्रोसेस कर सकते हैं। अब यहाँ पे आपको जनरेट ओटीपी पे क्लिक करना है। जनरेट ओटीपी पे क्लिक करते हैं फ्रेंड्स, इस प्रकार से जो है ऑथेंटिकेशन बोलेगा, मतलब ये कैप्चा कोड को आपको भरना है, जैसे जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है उस तरह से आप लिख के सबमिट करेंगे। सबमिट करते ही आपके मोबाइल और ईमेल दोनों पे ओटीपी चला जाता है। आप ओटीपी को यहाँ लिखेंगे और यहाँ वैलिडेट ओटीपी पे क्लिक करेंगे, आपका ओटीपी वैलिडेट वैलिडेट हो जाएगा। ओटीपी वैलिडेट करने के बाद इसको एग्री करना है, इस कैप्चा कोड को भर के रीवेरीफाई पे क्लिक करना है। रीवेरीफाई पे क्लिक करते ही आपकी सारी जानकारी यहाँ पे शो होता है। अब यहाँ पे आपको क्या करना है, सबको टिक कर देना इस प्रकार से। इस बॉक्स को जो है क्या करेंगे, टिक करेंगे, सब चीज मिला के ही टिक करेंगे, यानी कैसे टिक कर दे क्योंकि ये वेरीफाई कर रहा है कि आप मिलाइए कि सब चीज सही है। अब यहाँ पे आपको सबमिट करना है। सबमिट करते ही फ्रेंड्स आपका रजिस्ट्रेशन यहाँ पे सक्सेसफुली हो जाएगा। यहाँ पर रजिस्ट्रेशन नंबर आपको मिल जाता है, आप इसे क्लोज करेंगे और उसके बाद से यहाँ पे कॉर्नर पे देखिए गो टू एप्लीकेशन का ऑप्शन मिलेगा, आप गो टू एप्लीकेशन पे क्लिक करेंगे। अगर आप लॉग आउट हो जाएंगे तो आपको दोबारा से लॉग इन करके जो है फॉर्म को कंटिन्यू कर सकते हैं। इनके द्वारा जो है लॉग इन क्रेडेंशियल आपके मेल और मोबाइल पे भेज दिया गया होगा। अब यहाँ गो टू एप्लीकेशन पे क्लिक करेंगे, फिर से यहाँ पे प्रोसेसिंग होगा। आपको क्या करना है, वेट करना है, फिर से ये लोडिंग लेगा, यानी अब आपका जो है मेन फॉर्म खुल रहा है। हमने अभी तक जो है रजिस्ट्रेशन का प्रोसेस समझा, अब हमारे पास ये जो है फॉर्म खुल रहा है, ठीक है। हम इंस्ट्रक्शन को पढ़ेंगे, क्लोज करेंगे। अब यहाँ पे नीचे आएंगे तो यहाँ पे अपना जो है मैरिटल स्टेटस बताना है कि मैरिड है कि अनमैरिड है, यहाँ पे फादर्स नेम, यहाँ मदर्स नेम। उसके से नीचे आएंगे, यहाँ पे आपको नेशनलिटी पूछ रहा है इंडियन है कि अदर है, आपको इंडियन चूज करना है। डोमिसाइल आप बिहार के हैं तो हाँ करेंगे और अपना कैटेगरी यहाँ से चूज करेंगे कि आप जनरल हैं, ईडब्ल्यूएस हैं, बीसी हैं या ईबीसी है, एससी एसटी, बिहार में जो भी कैटेगरी है सारा कैटेगरी यहाँ पे शो करेगा। अब यहाँ पूछ रहा है कि whether seeking age relaxation, age में छूट चाहिए तो आप यहाँ पे यस कर सकते हैं, नहीं चाहिए तो आप इसे नो करेंगे। सपोज आप अदर स्टेट के हैं तो आप इसे नो करते हैं, तो यहाँ पे आपका अदर स्टेट यहाँ पे पूछेगा कि कौन से राज्य से आप फॉर्म भर रहे हैं, वो चूज करेंगे और अपना कैटेगरी जो है जनरल चूज करेंगे। भले आप किसी भी कैटेगरी से आते हो, अदर स्टेट वाले यहाँ पे जो है जनरल के तौर पे आ जाएंगे। तो अदर स्टेट वाले तो फॉर्म भर सकते हैं लेकिन जनरल के तौर पे। अब यहाँ पे विजिबल आइडेंटिफिकेशन मार्क्स, बॉडी में एक पहचान बतानी है कि आपके बॉडी में क्या पहचान है, जैसे तिल का निशान, कटा का निशान, जला का निशान, कुछ भी हो सकता है। यहाँ से एक आपको आईडी प्रूफ चूज करना है, जैसे कि PAN card, driving licence, voter ID का पासपोर्ट, इस चारों में से कोई एक ही आईडी प्रूफ आपको चूज करना है और उसकी आईडी नंबर यहाँ लिख देना है, वोटर आईडी जैसे चूज किया मैंने तो वोटर आईडी नंबर लिख देंगे और नेम लिख देंगे जिस तरह से आपके वोटर आईडी कार्ड पे है। मान लीजिए आप अलग चूज करेंगे पैन कार्ड तो पैन कार्ड नंबर लिखिएगा और पैन कार्ड पे जैसा नाम है वो लिखिएगा। फिर आपको इसको डिक्लेयर करना है कि आप जानकारी जो है सबमिट कर रहे हैं। फिर यहाँ पे आपको सेव एंड नेक्स्ट करनी है। एक चीज और यहाँ पे पूछा जाएगा, अगर आप बिहार से रहेंगे तो यहाँ पे मान लीजिए हमने बिहार से एससी कैटेगरी चूज किया तो नीचे आपको कैटेगरी सर्टिफिकेट आपको देना मैंडेटरी है और डोमिसाइल सर्टिफिकेट देना आपको मैंडेटरी है। तो सपोज अगर कोई एससी एसटी से आ रहा है तो अपना जो है एससी एसटी कैटेगरी का यहाँ पे जो है इशूइंग अथॉरिटी या ईडब्ल्यू से भी आ रहा है या ओबीसी से आ रहा है तो उसको नॉन क्रिमिनल सर्टिफिकेट देना होगा। जैसे ओबीसी में क्या होता है कि दो कैटेगरी हो जाता है बिहार में, एक हो जाता है बीसी, एक हो जाता है ईबीसी। तो जो भी कैटेगरी जनरल को छोड़ के बाकी सबको जो है अपना कैटेगरी यहाँ पे सर्टिफिकेट देना होगा, उसका सर्टिफिकेट इशू डेट और सर्टिफिकेट का सीरियल नंबर आपको देना होगा। उसी तरह से डोमिसाइल सर्टिफिकेट भी इशूइंग अथॉरिटी किसके द्वारा जारी किया गया सर्टिफिकेट, तो रेवेन्यू ऑफिसर होगा, फिर यहाँ पे इशू डेट और सर्टिफिकेट का सीरियल नंबर, ये चीज आपको देना होगा। बाकी की जानकारी यहाँ पे भर के यहाँ पे सेव एंड नेक्स्ट करेंगे। डाटा सेव करते ही अगले स्टेप में आपकी कुछ जानकारी पूछेगा, जैसे आप विकलांग हैं तो यस करेंगे, नहीं विकलांग है तो नो करेंगे। आप गवर्नमेंट एम्प्लॉय हैं तो हाँ करेंगे और नहीं है तो नो करेंगे। यहाँ पे अदर ऑर्डिनल्स पूछ रहा है, आपके क्रिमिनल केस अगेंस्ट रजिस्टर है, आपके अगेंस्ट कोई क्रिमिनल केसेस यस नो बताएंगे। आपके अगेंस्ट कोई एफआईआर रजिस्टर ये पूछ रहा है कि आप टेरिटोरियल आर्मी में जो है कम से कम दो साल सॉल्व किए, टीए आर्मी, यस नो में बताएंगे। आपके पास एनसीसी बी सर्टिफिकेट है तो हाँ करेंगे, नहीं है तो नो करेंगे। तो ये बेसिक जानकारी आप अपने अकॉर्डिंग यस नो में करेंगे। फिर सेव एंड नेक्स्ट करेंगे। अगले स्टेप में आपको अपना जो है कोरस्पॉन्डेंस एड्रेस भरना है, यहाँ विलेज, यहाँ पोस्ट, यहाँ कंट्री चूज करेंगे, यहाँ स्टेट चूज करेंगे, यहाँ डिस्ट्रिक्ट चूज करेंगे, यहाँ पिन कोड लिखेंगे। तो आपका जो भी एड्रेस है अच्छे से आप अपना परमानेंट एड्रेस और यहाँ पे कोरस्पॉन्डेंस एड्रेस अलग अलग आपको लिखना होगा। अगर सेम है तो दोनों में सेम सेम लिखेंगे। फिर यहाँ पे आपको सेव एंड नेक्स्ट करनी है। सेव एंड नेक्स्ट करते हैं अगले स्टेप में आपको जो है पूछ रहा है कि आपको इंग्लिश शॉर्ट हैंड आती है, उसके बाद से आपको यहाँ पे यस कर देना। ये मैंडेटरी यस करना ही करना है, सबको करना है। ये ये मिनिमम क्वालिफिकेशन में ये रखा गया है कि ये भी आपको चाहिए, इंग्लिश शॉर्ट हैंड और इंग्लिश टाइपिंग आपको आनी चाहिए और दोनों का जो है सर्टिफिकेट रिक्वायर्ड है। फिर आपको जो है डिप्लोमा कम से कम सिक्स मंथ का जो है कंप्यूटर एप्लीकेशन में है, जिसको डीसीए डीसीए बोलते हैं, ये आपको हाँ करना ही करना है, ठीक है।
फिर यहाँ पे दसवीं क्लास की जानकारी मांगा गया है कि दसवीं का बोर्ड का नाम लिखिए, स्कूल का नाम लिखिए जहाँ से आपने पढ़ाई किया, परसेंटेज है कि सीजीपीए है उसके अकॉर्डिंग चॉइस करिए, कितना में कितना नंबर मिला वो बता दीजिए, पासिंग ईयर बता दीजिए, डिवीजन बता दीजिए, फर्स्ट सेकंड क्या है। उसको से बारहवीं क्लास का जानकारी बताएंगे कि बोर्ड का नाम, स्कूल का नाम, स्ट्रीम आर्ट्स साइंस कॉमर्स, उसकी वजह से आपको बताना है सीजीपीए है कि परसेंटेज है कि ग्रेड मार्क्स है, जो भी अपने अकॉर्डिंग बताएंगे उसके अकॉर्डिंग परसेंटेज यहाँ बता देंगे। और यहाँ पे पासिंग ईयर बताएंगे, डिवीजन बताएंगे। उसके से ग्रेजुएशन की जानकारी बताएंगे कि स्ट्रीम आपका क्या है, बैचलर डिग्री। देखिए कोई भी बैचलर डिग्री किया है फॉर्म भर सकता है, लेकिन आपको एक चीज ध्यान देना है कि आपके पास कंप्यूटर सर्टिफिकेट होना चाहिए कम से कम सिक्स मंथ का, और साथ ही साथ आपको इंग्लिश शॉर्ट हैंड और इंग्लिश टाइपिंग आपको आनी चाहिए, तो ही आप यहाँ पे फॉर्म को भरेंगे। बैचलर डिग्री तो चाहिए ही चाहिए, इसके अलावा जो है वो एक्स्ट्रा आपके पास स्किल होने चाहिए। अब यहाँ पे इंस्टीट्यूट पासिंग कहाँ से आपने पास किया बैचलर डिग्री, स्ट्रीम बताएंगे साइंस आर्ट्स कॉमर्स या अदर, पासिंग ईयर और मंथ और परसेंटेज है कि सीजीपीए बता के और अपने जानकारी को भर देंगे। यहाँ पे कितना में कितना नंबर आपको मिला, ऑटोमेटिक परसेंटेज आ जाएगा। फिर एनी एडिशनल कोई क्वालिफिकेशन है तो भरेंगे, उसके बारे में जानकारी नहीं है तो छोड़ेंगे, एक्सपीरियंस वगैरह है तो भरेंगे वरना इसे छोड़ेंगे। फिर यहाँ पे सेव एंड नेक्स्ट करेंगे। सेव एंड नेक्स्ट करते ही अगले स्टेप में आपको जो सिटी का प्रीफरेंस देना है एग्जाम सेंटर का। यहाँ देखिए बिहार सबसे पहले स्टेट ऑलरेडी रहेगा, आपको अलग से जो है यहाँ पे आएंगे, जैसे कि यहाँ पे पटना, मुजफ्फरपुर और भागलपुर, ये तीन जगह आपको है। तीनों में से जहां आपको पहले रखना है उसको आप पहले रख सकते हैं। उसके बाद से सेव एंड नेक्स्ट करेंगे। अब अगले स्टेप में आपको डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने हैं। डॉक्यूमेंट्स में देखिए पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ अपलोड करनी है। यहाँ पे आप चूज करेंगे, यहाँ पे आपका साइज दिया गया है पचास से अस्सी केबी का फोटो होना चाहिए, दो सौ डीपीआई पे होना चाहिए, जेपीजी फॉर्मेट यहाँ बोला गया है। आप यहाँ चूज करेंगे, फोटो आपका अपलोड हो जाएगा। उसके साथ सिग्नेचर को अपलोड करेंगे। यहाँ पे आपको डोमिसाइल सर्टिफिकेट, निवास प्रमाण पत्र, कास्ट सर्टिफिकेट, जाति प्रमाण पत्र, इंग्लिश टाइपिंग का सर्टिफिकेट, ये मैंडेटरी है, ये भी आपको अपलोड करना है। सौ से तीन सौ केबी के बीच में पीडीएफ, जेपीजी कोई भी फॉर्मेट में अपलोड कर सकते हैं। इंग्लिश शॉर्ट हैंड का सर्टिफिकेट भी आपको अपलोड करना है। और जो अपने कंप्यूटर में डिप्लोमा या सर्टिफिकेट लिए हैं कम से कम सिक्स मंथ वाला, वो भी आपको यहाँ पे अपलोड करना है। और दसवीं क्लास का सर्टिफिकेट, दसवीं क्लास का मार्कशीट और यहाँ पे ग्रेजुएशन का डिग्री सर्टिफिकेट और ग्रेजुएशन का यहाँ पे मार्कशीट आपको अपलोड करना है। ये जो भी डॉक्यूमेंट्स है फोटो सिग्नेचर छोड़ के वो सब जो है आपको अपलोड करना है। सौ से तीन सौ केबी के बीच जेपीजी या पीडीएफ किसी फॉर्मेट पे अपलोड कर सकते हैं। इसको अपलोड करेंगे। यहाँ पे आपको जो है एप्लीकेशन फीस शो होगा। तो देखिए एप्लीकेशन फी यहाँ पे मैंने बताता हूँ, जनरल, बीसी, ईबीसी के लिए ग्यारह सौ रुपये और एससी एसटी और विकलांग के लिए पांच सौ पचास रुपये आपको एप्लीकेशन फी देना होगा फॉर्म भरने के लिए। ये आपको ऑनलाइन यहाँ टिक करना है, इन सबको डिक्लेयर करना है, ठीक है ना। देखिए यहाँ पे सबको डिक्लेयर करेंगे, फिर इस कैप्चा कोड को भर के प्रीव्यू पे क्लिक करेंगे। प्रीव्यू पे क्लिक करने के बाद से जैसे आप आगे सबमिट करेंगे ना तो एक एरर जनरेट होगा। एरर क्या जनरेट होगा तो यहाँ पे बोलेगा कि जो भी आपने डॉक्यूमेंट्स अपलोड किया है यहाँ व्यू करके देखिए, तभी जाके फॉर्म आगे सबमिट होगा। तो अपलोड करने के बाद से आप प्रीव्यू करेंगे, प्रीव्यू करने के बाद से आप क्या करेंगे, सभी डॉक्यूमेंट्स को व्यू इमेज पे क्लिक कर करके जो है देख लेंगे। जब तक नहीं देखेंगे तब तक वो एरर देता रहता है, ठीक है ना। तो व्यू कर देंगे, उसके बाद यहाँ पे आपको सबमिट कर देना है। सबमिट करते हैं फ्रेंड्स आपको पेमेंट गेटवे पर लेकर जाएगा, वहां पे आपको क्या करना है, पेमेंट को जमा करना है, जो भी आपका एप्लीकेशन फी लग रहा है। तो ये मैंने प्रोसेस बता दिया कि कैसे आपको जो है patna high court में जो पीए की वैकेंसी निकाली गई उसके लिए आपको फॉर्म को भरना है। तो I hope friends आपको जानकारी समझ में आ गया होगा कि patna high court में जो पीए की वैकेंसी है उसमें कैसे फॉर्म को भरना है। मोड ऑफ सिलेक्शन एक बार देख लीजिएगा, क्योंकि पिछली बार वैकेंसी आई थी तो सबसे पहले इसमें टाइपिंग टेस्ट हुआ था, स्किल टेस्ट हुआ था, लेकिन इस बार बदलाव किया गया। पार्ट ए ही सबसे पहले आपको जो है रिटन एग्जाम होगा, ऑब्जेक्टिव टाइप, फिर आपका कंप्यूटर टाइपिंग टेस्ट, फिर आपका शॉर्ट हैंड होगा, उसके बाद से आपका जो है इंटरव्यू होने वाला है। तो पार्ट ए में आपका इतने सारे प्रोसेस होंगे, फिर आपका शॉर्ट हैंड होगा, उसके से इंटरव्यू होगा। ये तीन स्टेज में आपका जो है सिलेक्शन होने वाला है। सैलरी के मामले में इससे बढ़िया जॉब आपको कहीं नहीं मिलेगा। तो अगर आप इस भर्ती के लिए तैयारी करना चाहते हैं तो आप जोर शोर से तैयारी करिए, क्योंकि ये मौका बार बार आपको नहीं मिलने वाला। Personal assistant Patna high court की वैकेंसी है, दमदार और शानदार वैकेंसी है। सैलरी के मामले में भी ये बहुत ही जबरदस्त वैकेंसी है और परमानेंट जॉब है, सबसे बड़ी बात। I hope friends आपको जानकारी समझ में आया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, हमें दीजिए तो और देखते रहिए DS helping forever. Thank you for watching. जय हिंद।